लहरों को शांत देखकर ये न समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। लहरों को शांत देखकर ये न समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। जब भी उठेंगे तूफान बनकर उठेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में। और आप लोगों के भारी डिमांड पर आप लोगों के लिए आ चुका है Note Making और समरी राइटिंग का महा ट्रिक। यहाँ पर मैं आपको गजब का ट्रिक बताने वाला हूँ। इस एक ट्रिक की मदद से आप दुनिया के किसी भी समरी राइटिंग और Note Making के क्वेश्चंस को बनाएंगे। आपको कुछ भी रटना नहीं है। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर क्या इसके लिए हमें इंग्लिश आना चाहिए? तो नहीं भाई, अगर आप इंग्लिश में जीरो हो ना तब भी यहाँ पर मैं आपको हीरो बना दूंगा, आप टेंशन मत लो। इंग्लिश आपको आता है नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको उसका हिंदी मीनिंग समझ में आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है ना तो और अच्छी बात है। टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, यहाँ पर डरो नहीं। बस जो मैं आपको बताने वाला हूँ ध्यान से देखो, समझो और एक एक करके हर एक चीज को करो। इससे पहले मैंने आप लोगों को लेटर का ट्रिक, नोटिस का ट्रिक, रिपोर्ट का ट्रिक, हर एक चीज का ट्रिक करा दिया है। आपका राइटिंग सेक्शन में बहुत ही अच्छा खासा नंबर आएगा। जो जो मैंने कराया है आप लोग हर एक चीज को कर लीजिए। और आज यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा Note Making और समरी राइटिंग का ट्रिक, और बहुत ही अच्छा ट्रिक होगा, बहुत ही अच्छा ट्रिक होगा, एक भी क्वेश्चन आप लोगों से नहीं छूटेगा। वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, साथ ही साथ क्वेश्चंस भी लूंगा। और जो ट्रिक यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा आप लोग क्वेश्चंस में किस प्रकार से अप्लाई करेंगे उस चीज को भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। और फाइनली लास्ट यहाँ लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग क्वेश्चन का फाइनल आंसर किस प्रकार से लिखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, स्किप नहीं करना, स्किप करोगे तो फिर समझ में नहीं आएगा। लास्ट में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आप क्वेश्चन के कंप्लीट आंसर को किस प्रकार से लिखेंगे, जहां से आपको टोटल नंबर मिलेगा, एक भी नंबर आपका नहीं काटा जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर हम लोग Note Making का बात करें ना, Note Making का बात करें या फिर समरी राइटिंग का बात करें, तो बस इसमें तीन स्टेप है, तीन चीज ही यहाँ पर आपको लिखना है। वो तीन चीज क्या क्या है? तो सबसे पहले तो आपको लिखना पड़ेगा टाइटल। आप टाइटल लिखो। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या लिखना है भाई, सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा, देख लो, ठीक है, सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पर लिखना पड़ेगा टाइटल। नंबर वन आपको लिखना पड़ेगा टाइटल। नंबर टू आपको लिखना पड़ेगा नोट्स, और नंबर थ्री आपको लिखना पड़ेगा समरी। बस भाई ये तीन चीज लिखो, आपका Note Making का क्वेश्चंस खत्म। खत्म कहानी, कुछ नहीं है। आप बोलोगे सर अभी तो आपने कुछ बताया ही नहीं तो खत्म कहाँ हुआ मेरा। बस यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप समझो, मतलब Note Making या फिर समरी राइटिंग का जो क्वेश्चन आएगा वो तीन स्टेप में काम करेगा। कौन कौन सा स्टेप? तो सबसे पहले तो हम लोग लिखेंगे भाई टाइटल, नंबर टू में हम लोग लिखेंगे नोट्स, और नंबर थ्री में हम लोग लिखेंगे समरी। अब एक एक करके डिस्कस करेंगे कि आप लोग टाइटल किस प्रकार से लिखेंगे, आप लोग नोट्स किस प्रकार से लिखेंगे, और आप लोग समरी किस प्रकार से लिखेंगे। ये मेन चीज है जो आपको जानना है। चलिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, एक एक करके दिखाता हूँ, देख लीजिए।
सबसे पहले यहाँ पर हम लोग बात करते हैं टाइटल का, कि आप लोग टाइटल को किस प्रकार से लिखेंगे। देखिए Note Making या फिर समरी राइटिंग में होता क्या है, आपको एक लंबा सा, लंबा चौड़ा आपको एक पैसेज दे दिया जाएगा और उसी पैसेज से आपको Note Making करना है, यानी कि नोट्स लिखना है और समरी लिखना है। आपको एक पैसेज मिलेगा लंबा चौड़ा सा, उस पैसेज को आपको पढ़ना है और उसी से आपको नोट्स लिखना है और समरी लिखना है। नोट्स जब आप लोग लिखेंगे ना तो सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा टाइटल। तो टाइटल भाई आप लोग कैसे जानेंगे कि कौन सा आपका टाइटल होगा? देखो टाइटल ढूंढने का दो मतलब तरीका होता है। एक तरीका ये होगा कि जब आप लोग पैसेज को पढ़ेंगे ना तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि उस पैसेज में किसके बारे में बातचीत हो रहा है, किस टॉपिक के बारे में वहां पर बात हो रही है, आपको पैसेज से ही पता चल जाएगा। तो जिस टॉपिक के ऊपर वहां पर बात होगी वही आपका टाइटल होगा। यानी अगर एक्चुअल में बोला जाए तो एक ऐसा वर्ड रहेगा जो पैसेज में बार-बार आएगा, जो पैसेज में बार-बार आएगा। एक आपको ऐसा वर्ड मिलेगा जो पैसेज में बार-बार आएगा और वही आपका टाइटल होगा। उसी के अकॉर्डिंग आपको टाइटल लिखना है। यानी पैसेज में जिस चीज के बारे में बताया जा रहा है, ऐसा वर्ड जो बार-बार पैसेज में रिपीट हो रहा है, वही आपका क्या होगा भाई, टाइटल होगा। चलिए टाइटल क्लियर हो गया। लेकिन टाइटल लिखने का तरीका होता है, टाइटल लिखने का तरीका होता है, क्या तरीका है और आप लोग टाइटल को किस प्रकार से लिखेंगे, सबसे पहले इस चीज को समझिए। देखिए टाइटल जो लिखेंगे, टाइटल को हमेशा हम लोग सेंटर में लिखेंगे। टाइटल को कहां पे लिखेंगे, सेंटर में। जो आपका जैसे है ना आपका कॉपी, जो आपका कॉपी है तो कॉपी के जैसे इधर बीचों बीच इस प्रकार से आप लोग टाइटल को लिखोगे। अभी मैं आपको आगे समझाऊंगा, मतलब बीचों बीच लिखना है टाइटल, सेंटर में लिखना है, ये नहीं कि साइड में लिख दिए, साइड में नहीं, ना लेफ्ट साइड में ना राइट साइड में, बल्कि कहां लिखना है तो सेंटर में लिखना है। टाइटल को आप सेंटर में लिखोगे। टाइटल को आप हमेशा कैपिटल लेटर्स में लिखोगे। जो बड़ा हाथ का जो ए बी सी डी होता है, कैपिटल लेटर्स जो होता है, कैपिटल लेटर्स में आपको टाइटल को लिखना है। इस बात को जान लो। टाइटल को किसमें लिखोगे, कैपिटल लेटर्स में, बड़े हाथ के ए बी सी डी में आपको लिखना है। टाइटल लिखने के बाद पेंसिल से क्या करना, आप उसको अंडरलाइन कर दो। अगर आप पेंसिल नहीं ले गए हो तो कलम से भी अंडरलाइन कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ रहा है? तो भाई सबसे पहले हम लोग टाइटल ढूंढेंगे, जो पैसेज में बार-बार आएगा जो भी वर्ड वही हमारा टाइटल होगा, या फिर जिस चीज के बारे में पैसेज में बात हो रही है वही हमारा टाइटल होगा। टाइटल को हम लोग सेंटर में लिखेंगे, टाइटल को हम लोग बड़ा हाथ का एबीसीडी में लिखेंगे और टाइटल लिखने के बाद उसको हम लोग नीचे से क्या कर देंगे, अंडरलाइन कर देंगे। अभी आपको बताया जाएगा, आप लोग बेफिक्र रहो, बेफिक्र रहो, खाली प्रेम से इस वीडियो को देखो, मुझे और इस वीडियो दोनों को लाइक करो। आप आगे देखो, टाइटल हो गया, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं।
टाइटल के बाद हमारा आता है नोट्स, कि आप नोट्स किस प्रकार से लिखोगे, नोट्स किस प्रकार से लिखोगे। एक टाइटल हो गया, दूसरा नोट्स हो गया और तीसरा समरी हो गया। टाइटल तो आपको समझ में आ गया। अब बात करेंगे नोट्स के ऊपर। अगर आपने नोट्स भी जान लिया तो समरी लिखने में भाई दम नहीं है, समरी आप हंसते हंसते लिखोगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको कुछ भी नहीं आता ना तब भी आप समरी लिखो। चलो बात करते हैं नोट्स का। तो नोट्स लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको इस प्रकार से नोट्स लिख देना है, इस प्रकार से आपको डैश दे देना है, ठीक है। इस प्रकार से आपको नोट्स लिख देना है, इस प्रकार से आपको डैश दे देना है। देखो Note Making, Note Making में जब आप लोग नोट्स लिखोगे तो इसका बहुत सारा प्रोसेस होता है। किस चीज का आपको ध्यान रखना है, क्या आपको लिखना चाहिए, क्या आपको नहीं लिखना चाहिए। कंप्लीट सेंटेंस आप लिखोगे या फिर आप एब्रीविएशंस का यूज करोगे, सब कुछ बताया जाएगा। बस आप एक एक करके अभी स्थिर से देखो, स्थिर से देखो, प्रेम से सुनो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ। सबसे जो Note Making या फिर समरी राइटिंग में जो सबसे जो इंपॉर्टेंट है ये होता है नोट्स। और भाई दम नहीं है, दम नहीं है, एकदम हलवा है। इंग्लिश नहीं आता ना तब भी आप लिखोगे। ध्यान से सुनो मेरे बात को, कैसे आपको करना है। तो जो भी आपको पैसेज लिखा हुआ मिलेगा ना, जो भी आपको पैसेज लिखा हुआ मिलेगा, पहले क्या करना, आप लोग पैसेज को पढ़ देना। पहले आप लोग क्या करना, पैसेज को पढ़ देना। पैसेज पढ़ने के बाद, पैसेज पढ़ने के बाद देखना, पैसेज जो होता है ना पूरा एकदम राइटिंग जैसा नहीं लिखा हुआ रहता है, बल्कि पैराग्राफ पैराग्राफ में लिखा हुआ रहता है। जैसे कैसे रहेगा, जैसे देखो मैं आपको एक बताता हूँ, जैसे मान के चलो इस प्रकार से हमारा लिखा हुआ रहा, इस प्रकार से लिखा हुआ रहा, ठीक है। एक पैसेज मान के चलो कि यहाँ पर हमारा फुल स्टॉप हो गया, यहाँ पर हमारा फुल स्टॉप हो गया। अब दूसरा लाइन हमारा स्टार्ट हो रहा है कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से हमारा दूसरा लाइन स्टार्ट होगा। देखो दूसरा लाइन इस प्रकार से हमारा स्टार्ट होगा। मतलब बात को समझो, मतलब बात को समझो। देखो यहां से यहां तक जैसे हो गया ना, ये हमारा एक पैराग्राफ हो गया। फिर नीचे यहां पर जो हो गया ये हमें दूसरा पैराग्राफ मिल गया। तो जो भी पैसेज रहता है ना पैराग्राफ बाय पैराग्राफ रहता है, ये नहीं कि पूरा कहानी जैसा लंबा चौड़ा रह गया, आपको एकदम, आ, सेंटर बाय सेंटर हूबहू आपको मिल गया, ऐसा नहीं होता है। अभी क्वेश्चन में आपको और क्लियर हो जाएगा, बस अभी चीजों को देखो और समझो। भाई नोट्स कैसे लिखेंगे, तो नोट्स को हम लोग लिखेंगे हेडिंग बनाकर और सब हेडिंग बनाकर, हेडिंग बनाकर और सब हेडिंग बनाकर। सर ये हेडिंग कैसे बनाएंगे, सर ये सब हेडिंग कहां से लाएंगे, टेंशन मत लो, बस आप इतना खोपड़िया में बात घुसा लो कि जो हम लोग नोट्स लिखेंगे, नोट्स को हम लोग हेडिंग और सब हेडिंग बनाकर लिखेंगे। मतलब जो आपको पैसेज टाइप का क्वेश्चन मिलेगा ना, उसको आप क्या करना, हेडिंग और सब हेडिंग बनाकर लिख देना। देखो कैसे क्या करना है, बात को समझो। सबसे पहले तो हम लोग नोट्स लिखकर इस प्रकार से डैश दे देंगे, फिर नंबर एक देंगे और लिखेंगे हेडिंग। नंबर एक दे दिए और हमने लिख दिया हेडिंग। अब ये जो हमने पहला हेडिंग बनाया, अब इससे रिलेटेड हमने देखो 1.1, 1.2, 1.3, इस प्रकार से हमने तीन तो सब हेडिंग बना दिया। आप तीन बनाओ, चार बनाओ, पांच बनाओ, दो बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दो या फिर दो से ज्यादा बनाना। सब हेडिंग जो बनाओगे दो बनाना या फिर दो से ज्यादा बनाना, ठीक है। तो हमने एक हेडिंग दिया और इस हेडिंग से रिलेटेड हमने यहाँ पर तीन तो सब हेडिंग बना दिया।
उसी प्रकार से एक तो हमारा काम हो गया, उसके बाद हमने क्या किया, फिर से और एक तो हेडिंग दे दिया, फिर से और एक हेडिंग दे दिया, और इससे रिलेटेड भी हमने यहाँ पर सब हेडिंग बना दिया। देखो जैसे ये हमारा दूसरा हेडिंग हो गया और इसका जो सब हेडिंग हो गया ये 2.1, 2.2, 2.3। जैसे पहला हेडिंग था तो इसका सब हेडिंग हो गया 1.1, 1.2, 1.3। तो आपको ऐसे ही कर करके बनाना है, ऐसे ही कर करके बनाना है। तो नोट्स आप लोग कैसे करोगे, हेडिंग और सब हेडिंग, हेडिंग और सब हेडिंग। बात क्लियर? चलिए बहुत ही अच्छी बात है। अब देखो आप यहाँ पर कुछ चीजों के ऊपर पहले आप यहाँ पर एकदम खोपड़िया में घुसा लो, दिल में बैठा लो, बात को समझो। आप क्या करना भाई, कम से कम, कम से कम तीन ठो या फिर तीन से अधिक हेडिंग देना। कम से कम अगर मैं बात करूं हेडिंग का, ठीक है, अगर मैं बात करूं हेडिंग का भाई, अगर मैं बात करूं हेडिंग का तो आप याद रखना या तो आप तीन ठो हेडिंग दो या फिर आप तीन से ज्यादा दो, तीन ठो दो या तीन से ज्यादा दो भाई, तीन से कम मत देना, तीन से कम मत देना, या तो तीन दो या फिर तीन से ज्यादा दो। अगर मैं बात करूं सब हेडिंग का, अगर मैं बात करूं सब हेडिंग का कि सर हम लोग सब हेडिंग कितना देंगे, तो आप एक काम करना, किसी भी हेडिंग से रिलेटेड जो आप सब हेडिंग दोगे तो आप या तो दो टू सब हेडिंग दो या फिर दो से ज्यादा दो, कम से कम दो पक्का देना। हेडिंग आप तीन ठो दो या फिर तीन से ज्यादा दो, सब हेडिंग आप दो ठो दो या फिर दो से ज्यादा दो। तो ये हुआ हेडिंग और सब हेडिंग देने का तरीका, ठीक है। और यहां पर और चीजों के बारे में आप जानो, यहाँ पे देखो हर एक चीज को आप यहाँ पर गौर से सुनो। आप एक चीज गौर करो, देखो ये सेंटर देखो, सेंटर सेंटर देखो, सेंटर देखो। आप अगर इस सेंटर को देखोगे, देखो जो हेडिंग का जो सेंटर रहेगा, जैसे ये हो गया हेडिंग, ये हो गया हेडिंग, और जो हेडिंग देंगे वो इस प्रकार से सेंटर बाय सेंटर रहेगा। सब हेडिंग जो होगा, देखो सब हेडिंग का देखो, सब हेडिंग एक ही सेंटर में होना चाहिए, हेडिंग एक ही सेंटर में होगा और सब हेडिंग एक ही सेंटर में होगा। देखो ये सब हेडिंग एक ही सेंटर में हो गया, ये हेडिंग हमारा एक ही सेंटर में हो जाएगा। तो इस बात का भी ध्यान रखना है, क्योंकि ये सब चीजों के ऊपर अगर आप ध्यान रखोगे तो आपको अच्छा खासा नंबर मिलेगा, नंबर आपका नहीं काटा जाएगा। और भाई कहीं पर भी अगर आप ये सब चीज के ऊपर ध्यान नहीं रखते तो फिर आपका नंबर काटा जाएगा। हेडिंग और सब हेडिंग भाई एक ही सीरियल में होना चाहिए। देखो जो हेडिंग होगा, हेडिंग का जो नंबरिंग होगा एक ही सीरियल में होना चाहिए, जो सब हेडिंग का जो नंबरिंग होगा वो एक ही सीरियल में होना चाहिए। तो हेडिंग का भी नंबरिंग एक ही सीरियल में और सब हेडिंग का भी नंबरिंग एक ही सीरियल में होना चाहिए। करीबन आप तीन या फिर तीन से अधिक हेडिंग देना और हर एक हेडिंग और हर एक हेडिंग से रिलेटेड और हर एक हेडिंग से रिलेटेड आप क्या करना, दो ठो या फिर दो से अधिक सब हेडिंग देना। मैं फिर से एक बार समझा देता हूं, समझ लो। आप यहां पर क्या करना, जो हेडिंग दोगे ना तीन ठो या फिर तीन ठो से ज्यादा हेडिंग देना और हर एक हेडिंग का दो या फिर दो से ज्यादा सब हेडिंग देना, बस ये बात आप जान लो। उसके बाद देखो और क्या ध्यान रखना है आपको, ये नोट्स लिखने के बाद यहां पर आप एक लाइन छोड़ देना, फिर हेडिंग लिखने के बाद यहां पर आप एक लाइन छोड़ देना, फिर सब हेडिंग में एक भी लाइन मत छोड़ना। फिर जब दूसरा जब आप हेडिंग दोगे तो फिर से यहां पर एक लाइन छोड़ देना, हेडिंग लिख दिया फिर से एक लाइन छोड़ दो, फिर आप सब हेडिंग लिखते चलो, यहां पर आपको लाइन नहीं छोड़ना है। बात क्लियर, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं। आगे देखो, आगे देखो, देखो भाई जब आप लोग नोट्स लिखोगे, जब आप लोग नोट्स लिखोगे, नोट्स में जब आप हेडिंग या फिर सब हेडिंग लिखोगे तो किन किन बातों के ऊपर आपको ध्यान रखना है, इस बात को आप लोग यहाँ पर खोपड़ी में घुसा लो। देखो, पहला, हेल्पिंग वर्ब का यूज ना करें। जो हेल्पिंग वर्ब होता है जैसे am, is, are, was, were, have, has, had, ये सब जो हेल्पिंग वर्ब होता है ना, हेल्पिंग वर्ब का यूज आपको नहीं करना है, नहीं करना है। एकदम समझ लो कि हेल्पिंग वर्ब का यूज आपको नहीं करना है। सपोज दैट मान के चलो कि अगर कहीं पर अगर एक दो हेल्पिंग वर्ब का अगर यूज हो भी जाता है तो भी आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप चाहो तो एक दो का यूज कर सकते हो, बट कोशिश ये करना कि एक भी हेल्पिंग वर्ब का यूज ना करना, एक भी हेल्पिंग वर्ब का यूज मत करना, बस इस बात का आप ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखो, दूसरा क्या है, कभी भी फुल सेंटेंस का यूज ना करें। बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, पैसेज से पूरा सेंटेंस ले लेंगे, पकड़ के उठा के लिख देंगे। नहीं भाई नहीं, आप यहां पर फुल सेंटेंस का यूज कभी मत करना, कंप्लीट सेंटेंस का यूज आप कभी भी मत करना। इस बात को ध्यान रखो, इस बात को ध्यान से सुनो। एक तो आपको हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करना है, दूसरा आपको फुल सेंटेंस का यूज नहीं करना है। और जो पैसेज आप पढ़ रहे हो, जो पैसेज का आप नोट्स यहाँ पर लिखोगे, जिस पैसेज का आप यहाँ पर Note Making लिखोगे ना, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, हमेशा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का भाई आप यूज करना। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप हमेशा लिखना, हमेशा लिखना, हमेशा। इसके बाद एब्रीविएशंस का आपको यूज करना है, एब्रीविएशंस का आपको यूज करना है। अब आपके भाई खोपड़ी में, दिमाग में घुस रहा सर ये एब्रीविएशंस क्या है सर, इसको तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं है सर, इसका तो नाम हम लोग फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं। एब्रीविएशंस मतलब होता है शॉर्ट फॉर्म। एब्रीविएशंस मतलब क्या होता है, शॉर्ट फॉर्म। भाई अभी शॉर्ट फॉर्म का जमाना है ना, चैटिंग होता है ना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या फिर फ्रेंड में, इससे भी होता है, चाहे बॉयज गर्ल्स, बॉयज बॉयज में, गर्ल्स गर्ल्स में, बॉयज गर्ल्स में, किसी से भी चैटिंग होता है। गुड मॉर्निंग अगर किसी को लिखना है, गुड मॉर्निंग लिखना है किसी को, ठीक है, तो भाई यहाँ पर गुड मॉर्निंग नहीं लिखेगा, ठीक है, जीएम, जीएम मतलब हो गया गुड मॉर्निंग। गुड नाइट लिखना है तो ये हो गया गुड और ये हो गया नाइट, लोग लिखते हैं ना भाई शॉर्टकट में। किसी को अगर लव लिखना है, love, L O V E love यानी प्यार, एल भी लिख देगा, एल भी मतलब हो गया लव। तो यही होता है शॉर्ट फॉर्म, यही होता है एब्रीविएशंस। कुछ कुछ एब्रीविएशंस भाई मतलब पहले से ही फिक्स है, जो पहले से फिक्स है उसको आपको उसी के अकॉर्डिंग लिखना है, और जो पहले से फिक्स नहीं है आप चाहो तो किसी भी वर्ड का आप एब्रीविएशंस यूज कर सकते हो। कैसे करोगे, चलो हम लोग चलेंगे एब्रीविएशंस में कि एब्रीविएशंस क्या होता है और एब्रीविएशंस का आप लोग यूज किस प्रकार से करोगे। बट आप इतना याद रखो कि जब भी आप लोग नोट्स लिखोगे, जब भी आप लोग नोट्स लिखोगे Note Making में, तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है कि हेल्पिंग वर्ब का कभी भी आपको यूज नहीं करना है, फुल सेंटेंस का कभी भी यूज नहीं करना है, हमेशा आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का और एब्रीविएशंस का यूज करना है। ये सब चीज जान लो। उसके बाद आगे चलो, आगे आपको और क्या करना है देखो।
अब हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं एब्रीविएशंस का। सर ये एब्रीविएशंस क्या होता है? अभी मैंने बताया एब्रीविएशंस माने होता है शॉर्ट फॉर्म। क्या होता है इसका मतलब? शॉर्ट फॉर्म। जैसे देखो गुड, गुड को लिखेंगे GD, good night, good night को लिखते हैं जीडी मतलब गुड हो गया, और नाइट को हम लोग एन आई एट लिख देंगे। बस शॉर्ट फॉर्म जो हम लोग चैटिंग करते हैं ना किसी के साथ, बस वही चैटिंग समझो, समझो कि Instagram पे या फिर व्हाट्सएप पे हम लोग किसी के साथ चैटिंग कर रहे हैं। आंसर, आंसर में हम लोग भाई ए एन एस लिख देते हैं, मतलब आंसर हो गया। गवर्नमेंट जी ओ वी टी लिख देंगे, मतलब गवर्नमेंट हो गया। जैसे गवर्नमेंट प्राइवेट लिमिटेड तो पी वी टी लिख देने से प्राइवेट होता है, ठीक है, एल टी लिख देने से लिमिटेड हो जाता है। तो ये सब शॉर्ट फॉर्म जो होता है ना, बस ये सब चीज जानो। जैसे मिनिमम, मिनिमम के लिए एम आई एन लिख देंगे मतलब मिनिमम हो गया। मैक्सिमम एम ए एक्स लिख देंगे मतलब मैक्सिमम हो गया। Can not, तो can not को इस प्रकार से कांट लिख देते हैं तो can not हो गया। इंफॉर्मेशन, देखो इंफॉर्मेशन, तो इंफॉर्मेशन से हम लोग लिख देते हैं info, I N F O, info मतलब हो गया इंफॉर्मेशन, ठीक है। फिर इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन से क्या लिख देंगे? I N T R O, intro, intro मतलब हो गया इंट्रोडक्शन। देखो ये सब शॉर्ट फॉर्म पहले से ही होता है भाई, पहले से ही होता है, चीजों को समझो। शॉर्ट फॉर्म, ये सब शॉर्ट फॉर्म है, ये सब आपको भी पता है, ये सब चीज आपको भी पता है। इंट्रोडक्शन को लिखेंगे इंट्रो, इंफॉर्मेशन को लिखेंगे इन्फो, कैन not को लिखेंगे कांट, मैक्सिमम को लिखेंगे मैक्स, मिनिमम को मिन, गवर्नमेंट को जी ओ वी टी, आंसर को ए एन एस, ये सब आपको पता है भाई, ठीक है। तो ये सब का तो फिक्स होता है, ये सब का फिक्स होता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जिनका आपको खुद से अगर एब्रीविएशंस बनाना है तो कुछ मत करना। एब्रीविएशंस बनाने के लिए कुछ नहीं करना है। जो वोवेल्स होता है ना, जो वोवेल्स होता है, जो वोवेल्स होता है वो वोवेल्स को आप हटा दो। वोवेल्स हमारा क्या क्या होता है, देखो वोवेल्स हमारा होता है ए, ई, आई, ओ और यू। बस भाई आप क्या करो, ये पांच वोवेल्स को हटा दो, ए, ई, आई, ओ, यू को हटा दो, आपका एब्रीविएशंस रेडी। जैसे देखो यहां पर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं। देखो जैसे यहां पर डब्ल्यू ओ आर डी है, तो यहां पर देखो जैसे यहां पर डब्ल्यू ओ आर डी है ना, तो डब्ल्यू ओ आर डी में देखो ओ यहां पर वोवेल है, तो भाई ओ को आप हटा दो। अगर ओ को हटा दोगे तो क्या मिलेगा, डब्ल्यू आर डी, बस हो गया एब्रीविएशन आपका। जैसे स्कूल है, स्कूल में देखो यहाँ पर ये दो ठो ओ जो है ये वोवेल है, इसको हटा दो तो ये हो जाएगा एस सी एच एल, तो एस सी एच एल हो गया। वर्क, वर्क में ओ वोवेल है, हटा दो तो डब्ल्यू आर के हो गया। पीपुल में देखो ई ओ ई हमारा वोवेल है, हटा दो तो पी पी एल बचेगा, तो पी पी एल हो गया। बात समझ में आ रहा है? तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर करने हैं, इस प्रकार से भाई आपको यहाँ पर करने हैं, आप आराम से कर लोगे, आप आराम से कर लोगे।
आप बोलना ये नहीं कि सर एब्रीविएशंस में सर वोवेल को हम लोग हटा देंगे सर, आप बोलोगे सर इधर आप वोवेल्स को कहाँ हटा रहे हो, यहाँ पर देखो सर आप ओ लगा के रखे हो सर, यहाँ पर भी ओ लगा के रखो, रखे हो सर, तो कोई नहीं बच्चा, कोई नहीं, ये सब फिक्स है, ये सब फिक्स है। आप थोड़ा अगर एब्रीविएशन शॉर्ट फॉर्म लिखने में अगर आप थोड़ा बहुत अगर, अगर आपका गलती भी हो जाता है तो कोई भी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। जैसे अगर मैं अवेलेबल का बात करूँ, अगर इसका अगर हमें यहाँ पर अगर शॉर्ट फॉर्म लिखना है, देखो भाई पहला वाला तो अक्षर लिखना ही पड़ेगा, अगर पहला वाला नहीं लिखेंगे फिर उसका तो मीनिंग ही बदल जाएगा, अगर पहला वाला अगर नहीं लिखेंगे तो उसका मीनिंग ही बदल जाएगा। तो पहला वाला हमने ए लिख दिया, बी तो कांस्टेंट है लिखेंगे, देखो ए वोवेल है नहीं लिखेंगे, आई वोवेल है नहीं लिखेंगे, एल हमारा लिख देंगे, फिर ए यहाँ पर वोवेल है नहीं लिखेंगे, बी हमारा यहाँ पर लिख सकते हैं, फिर एल है एल लिख देंगे, ई हम लोग नहीं लिखेंगे। देखो अवेलेबल का शॉर्ट फॉर्म ये हो गया A V L B L, A V L B L. तो इस प्रकार से आप लोग लिखना। अगर पहले कभी भी, अगर पहले भाई वोवेल कॉन्सोनेंट जो भी हो, पहला वाला तो अक्षर आपको लिखना ही पड़ेगा, पहला वाला अक्षर नहीं लिखोगे तो फिर तो उसका पूरा पूरी मीनिंग ही बदल जाएगा, ठीक है। तो पहला वाला हमने लिख दिया और जो भी यहाँ पर वोवेल था खाली वोवेल को हमने हटा दिया। यहाँ पर वोवेल हमारा क्या क्या है, देखो ए है, हमने ए को हटा दिया, आई को हटा दिया, फिर ए को हटा दिया, फिर ई को हटा दिया, तो क्या बचा A V L B L, A V L B L. और भाई पढ़ने से भी लगता है अवेलेबल ही है, एक पढ़ने से भी लगेगा कि नहीं भाई वहां पर क्या बोल रहा है, आप समझ लो। जैसे, जैसे देखो ना यहाँ पर क्या है, इंट्रो, इंट्रो से ही पता चल रहा भाई ये इंट्रोडक्शन का बात कर रहा है। तो चलो ये तो आप एब्रीविएशन समझ गए। एब्रीविएशन मतलब होता है शॉर्ट फॉर्म। शॉर्ट फॉर्म आप इस प्रकार से वोवेल हटाकर भी बना सकते हो, और जो मेन मेन है ये सबको तो आप जान लो और आगे अभी यूज करेंगे इससे, और आप एक दो क्वेश्चन करोगे ना तो फिर आपका और कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, टेंशन मत लो। चलो एब्रीविएशंस का काम यहाँ पर हो गया, इसके बाद हम लोग थोड़ा आगे चलते हैं। अब देखो जब हम लोग क्वेश्चंस बनाएंगे, जब क्वेश्चंस बनाएंगे तो जो भी पैसेज रहेगा और जब हम लोग उसका नोट्स लिखेंगे, यानी जब हम लोग Note Making का काम करेंगे तो उसमें जितने सारे हम लोग एब्रीविएशंस का यूज करेंगे, हर एक एब्रीविएशंस को इस प्रकार से हम लोग एक टेबल के फॉर्मेट में लिख देंगे। इस प्रकार से आपको एक टेबल बना देना है। कैसे बनाओगे भाई आगे पता चलेगा, पूरा देखो वीडियो। तो यहाँ पर मैं ये बोल रहा था कि हम लोग जितने सारे एब्रीविएशंस का यूज करेंगे उसको हम लोग क्या करेंगे, एक टेबल के फॉर्मेट में कुछ इस प्रकार से हम लोग लिखेंगे। ये बात एकदम खोपड़ी में घुसा लो, ये आपको करना है मतलब करना है, ये चीज आप कर लोगे, ठीक है। क्या है, यूज किए गए एब्रीविएशंस को टेबल में लिखे, मतलब इस टेबल में आपको लिख देना है, हम लोग लिख देंगे। आगे देखो आगे क्या है, यूज सिंबल्स। हम लोग भाई सिंबल्स का भी यूज करेंगे। जैसे एंड, हम लोग जब हम लोग Note Making का काम करेंगे तो इस प्रकार का एंड नहीं लिखेंगे, ऐसे एंड नहीं लिखेंगे, बल्कि लिखेंगे ऐसे ऐसे। Note Making में ही तो यही सब तो चीज आपको ध्यान में रखना है। जिसका जिसका सिंबल होता है तो हम लोग सिंबल्स का यूज करेंगे। तो एंड कभी भी नहीं लिखेंगे, बल्कि एंड के बदले हम लोग इस प्रकार का सिंबल का यूज करेंगे। फिर हम लोग कॉमा का यूज करेंगे, इन्वर्टेड कॉमा का यूज करेंगे, डैश का यूज करेंगे, इस प्रकार का जो भी सिंबल होता है इसका हम लोग यूज करेंगे। कभी भी कहीं पर भी अगर मान के चलो हमें एग्जाम्पल लिखना है, एग्जाम्पल अगर लिखना है तो एग्जाम्पल का शॉर्ट फॉर्म होता है ई जी। तो भाई हम लोग एग्जाम्पल पूरा नहीं लिखेंगे बल्कि ई जी लिख देंगे।
ई जी लिख देंगे और यहाँ पर एक तो बिंदु दे देंगे, ठीक है। तो ये सब चीज जानो, मतलब हम लोग Note Making समरी राइटिंग में हम लोग क्या करेंगे, सिंबल्स का भी यूज करेंगे। विशेष करके Note Making में, समरी राइटिंग तो अभी आगे आएगा, टेंशन मत लो। तो सिंबल्स का भी हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे। आगे देखो, आगे देखो भाई, अब जो मैंने बताया भाई, यहाँ पर जो मैंने आपको बताया, देख लो कहाँ पे, यहाँ पे इस चीज को आप देखो। मैंने बोला ना कि जब आप नोट्स लिखोगे, जब आप नोट्स लिखोगे तो नोट्स को आपको हेडिंग के फॉर्मेट में और सब हेडिंग के फॉर्मेट में लिखना है, हेडिंग के फॉर्मेट में और सब हेडिंग के फॉर्मेट में लिखना है। तो अब आप जानो कि आप हेडिंग किस प्रकार से लिखोगे, हेडिंग लिखने का क्या तरीका है, हेडिंग लिखने का क्या ट्रिक है, और क्वेश्चन में तो सब क्लियर होगा। पहले हेडिंग लिखने के ट्रिक को आप जान लो कि आप हेडिंग को किस प्रकार से लिखोगे, ठीक है। आप हेडिंग को किस प्रकार से लिखोगे, इस चीज को सबसे पहले आप देखो, ठीक है। हेडिंग लिखने का देखो, पहला हेडिंग आप कोशिश करना, पहला हेडिंग आप लिख देना इंट्रोडक्शन का। किसका लिखना, इंट्रोडक्शन। जो भी पैसेज है उस पैसेज से हमें क्या पता चल रहा है, उस पैसेज में क्या हमें इंट्रोडक्शन दे रहा है, वो पैसेज हमें क्या बता रहा है, वो पैसेज में किसका परिचय दिया जा रहा है। तो सबसे पहला आप यहाँ पर हेडिंग डाल देना इंट्रोडक्शन का। आप डाल सकते हो भाई, यहाँ पर मैं आपको तरीका बता रहा हूं, आप कोई सा भी डालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन बनाते बनाते आपका प्रैक्टिस हो जाएगा, ज्यादा तो करना नहीं है, तीन या फिर चार, तीन या तीन से ज्यादा मैंने बोला ना, हेडिंग कितना डालना है आपको, तीन डालो। हेडिंग आप कितना डालोगे, हेडिंग आप तीन डालो, चार डालो, मतलब या तो आप तीन डालो या फिर तीन से ज्यादा डालो, कम से कम तीन, तीन डाल देना काफी है। अगर आपको लगता नहीं चार पांच डाले सर तो डालो, कोई रोका नहीं है, आपकी कलम, आपकी किताब, आपका मन, कुछ भी कर सकते हो। तो हेडिंग कोशिश करना तीन पक्का देना, और अगर तीन से ज्यादा हो भी जाता है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर मुझे तो सर हेडिंग ही लिखना नहीं आता है, तो हेडिंग ही मैं आपको बता रहा हूँ, हेडिंग को ही ट्रिक से बता रहा हूँ कि आप हेडिंग को किस प्रकार से लिखोगे। देखो तो पहला हेडिंग आपका बन जाएगा इंट्रोडक्शन का, लेकिन भाई आप ऐसा पूरा पूरी इंट्रोडक्शन मत लिख देना, बल्कि आपको लिखना है I N T R O intro. पहला हेडिंग आपका हो गया इंट्रो, ठीक है। हो सके जो हम लोग यहाँ पर पैसेज पढ़ रहे हैं उस पैसेज में किसी के भी बारे में बातचीत हो रहा है, किसी के भी बारे में बातचीत हो रहा होगा। मान के चलो कि उस पैसेज में कोई गाय के बारे में बातचीत हो रहा है, तो हम लोग लिखेंगे कि about for cow, about for cow, cow के बारे में वहां पर बताया गया है, या फिर अबाउट फॉर हॉर्स। तो दूसरा जो हेडिंग हम लोग दे सकते हैं, ठीक है, क्या देंगे, अबाउट फॉर। कोई जरूरी नहीं है कि आपको हर एक क्वेश्चन में भाई अबाउट फॉर ही देना है, नहीं, लेकिन ये जो इंट्रोडक्शन वाला है ये आप हर एक, हर एक क्वेश्चन में दे सकते हो, इंट्रोडक्शन वाला आप हर एक क्वेश्चन में दे सकते हो। बट यहाँ पर देखो मैं आपको बहुत सारा बता रहा हूँ कहाँ पे क्या यूज होगा वो आप क्वेश्चन देखोगे तब जाके आपको पता चलेगा। बट यहाँ पर मैं आपको हेडिंग लिखने का एक तरीका बता रहा हूँ।
तो एक तो तरीका हो गया, पहला हो गया इंट्रोडक्शन, इंट्रो करके आपने दे दिया। कोई पैसेज है ना भाई, पैसेज है, मान के चलो उस पैसेज में क्या हो रहा है, गाय के बारे में बताया जा रहा है, घोड़ा के बारे में बताया जा रहा है, किसी भी चीज़ के बारे में बातचीत हो रहा है, तो उस केस में हम लोग लिख सकते हैं कि अबाउट फॉर काउ या फिर अबाउट फॉर हॉर्स या फिर अबाउट फॉर कैमल या फिर अबाउट फॉर टाइगर या फिर अबाउट फॉर एलिफेंट, कुछ भी लिख सकते हैं। आगे देखो, तीसरा हेडिंग हम लोग ऐसे बना सकते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ, इंपॉर्टेंस ऑफ। अब उस पैसेज में भाई कोई ऐसा चीज है जिसकी इंपॉर्टेंस के बारे में बातचीत हो रहा है, तो इंपॉर्टेंस को शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे हम लोग I M P. I M P मतलब हो गया इंपॉर्टेंस, क्या हो गया इंपॉर्टेंस। तो इंपॉर्टेंस ऑफ, तो I am P of, मान के चलो कि उस पैसेज में न्यूज़पेपर के बारे में बातचीत हो रहा है तो लिखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर, या फिर उस पैसेज में घोड़ा के बारे में बातचीत हो रहा है तो लिखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ हॉर्स। बात क्लियर, खोपड़िया में घुस गया बात, ठीक है। चौथा हेडिंग हम लोग यहाँ पर देखो बना सकते हैं रोल ऑफ। रोल ऑफ क्या है भाई, रोल ऑफ है, sorry role of. Role of मतलब क्या हो गया कि उस पैसेज में कोई ऐसा चीज है जिसका रोल क्या है, जिसका रोल क्या है, उसके रोल के बारे में बताना है। वो अंडा वाला रोल नहीं, एग रोल का बात नहीं हो रहा है। रोल माने होता है भूमिका, उसका क्या काम है, उसका क्या महत्व है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि रोल ऑफ बुक्स या फिर रोल ऑफ न्यूज़पेपर। क्वेश्चन मिलेगा ना सब क्लियर होगा, जब तक क्वेश्चन नहीं आएगा तब तक कुछ कुछ चीजें क्लियर नहीं होगा, लेकिन क्वेश्चन आने से सब क्लियर होगा। तो रोल ऑफ करके हम यहाँ पर एक बना सकते हैं हेडिंग। अगला हेडिंग हम बना सकते हैं फीचर्स। जैसे मान के चलो भाई कोई पैसेज है, उस पैसेज में किसी भी चीज के बारे में बातचीत हो रहा है, उसका फीचर्स क्या है, तो इसके फीचर्स को लेकर हम लोग यहाँ पर हेडिंग बना सकते हैं। भाई हेडिंग कुछ नहीं है, अभी मैं आपको और बताऊंगा, टेंशन आप मत लो। आप अगला बनाना अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स। जब आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स का एक हेडिंग बना सकते हो कि उसमें और क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बातचीत हो रहा है, मतलब जो पैसेज है उस पैसेज में क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बातचीत हो रहा है। यहाँ तक क्लियर है। अब बात को सुनो, आपको लगेगा सर हम तो सर हेडिंग बना ही नहीं पाएंगे सर, एक तो हेडिंग बना लेंगे सर, ये इंट्रोडक्शन वाला हेडिंग तो सर मेरे से बन जाएगा, बट सर आप बोले हैं कि हेडिंग या तो तीन ठो बनाना या फिर तीन से ज़्यादा बनाना, तो सर हेडिंग को कैसे बनाएंगे? सर मुझे तो इंग्लिश आता ही नहीं है, कुछ बताओ सर, कुछ करो। अरे यार जिंदा हूँ, बता रहा हूँ, ध्यान से सुनो आप, ध्यान से सुनो मेरे बातों को। हेडिंग कुछ नहीं होता भाई, हेडिंग कुछ नहीं होता है। जैसे मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, मैं आपको सिंपल सा एक एग्जांपल देता हूं, आप हेडिंग के बारे में समझ जाओगे। आप मान के चलो कोई भी पैसेज पढ़ रहे हो, ठीक है, उस पैसेज में मान के चलो कि पॉपुलेशन के बारे में बातचीत हो रहा है, पॉपुलेशन के बारे में बातचीत हो रहा है। अब पॉपुलेशन के बारे में बातचीत हो रहा है, बोल रहा है कि भारत का पॉपुलेशन इतना है, झारखंड का पॉपुलेशन इतना है, रांची का पॉपुलेशन इतना है। तो देखो एक तो हेडिंग हो गया आपका पॉपुलेशन, पॉपुलेशन आपका हेडिंग हो गया, और इससे रिलेटेड आपका सब हेडिंग हो गया। देखो पहला आप देखो बात को समझो, पॉपुलेशन आपका हेडिंग हो गया, ठीक है।
और इससे आपको तीन चीज पता चल रहा है। जब पॉपुलेशन वहां पर हेडिंग आपने डाल दिया, उस पैसेज में लिखा हुआ है भारत का पॉपुलेशन, झारखंड का पॉपुलेशन और रांची का पॉपुलेशन। तो आप यहाँ पर एक हेडिंग में डाल देंगे इंडिया का पॉपुलेशन, ठीक है। दूसरा हेडिंग में डाल देंगे आप झारखंड का पॉपुलेशन और तीसरा हेडिंग में आप डाल देंगे रांची का पॉपुलेशन, ठीक है। देखो भाई आपको तीन सब हेडिंग मिला ना और एक हेडिंग मिला। इसी प्रकार से हेडिंग दिया रहे नहीं दिया रहे क्या करेंगे सर, तो भाई आप यही चीज करो क्या आप देखो जब उस चीज को आप पढ़ रहे हो, जब आप पैसेज को पढ़ रहे हो तो पैसेज में कोई ऐसा चीज मिलेगा ना, जैसे देखो इंडिया का पॉपुलेशन, झारखंड का पॉपुलेशन और रांची का पॉपुलेशन, तीनों का जो कॉमन चीज है, तीनों का जो कॉमन चीज है क्या है, पॉपुलेशन है। तीनों का कॉमन चीज क्या है, पॉपुलेशन है, इसलिए पॉपुलेशन हमारा हेडिंग हो गया। और इंडिया का पॉपुलेशन, झारखंड का पॉपुलेशन और रांची का पॉपुलेशन, ये हमारा सब हेडिंग हो गया। बात समझ में आ रहा है सर? आप हेडिंग सब हेडिंग कैसे लिखोगे? आप और एक बार ध्यान से सुनो, आपका अगर क्लियर नहीं होता आप और एक बार सुनो। यहाँ पर आपको मैं एक बात बता रहा हूँ, जैसे मान के चलो कोई एक पैसेज है, उस पैसेज में पॉपुलेशन के बारे में बातचीत हो रहा है और उसमें इंडिया का पॉपुलेशन दिया हुआ है, झारखंड का पॉपुलेशन दिया हुआ है और कोई भी डिस्ट्रिक्ट मान के चलो रांची का पॉपुलेशन दिया हुआ है। तो आप जब पढ़ रहे हो ना तो आपको एक कॉमन चीज मिल रहा है भाई, आप देख पा रहे हो कि आ, इंडिया का भी पॉपुलेशन का बात हो रहा है, झारखंड का भी पॉपुलेशन का बात हो रहा है, रांची का भी पॉपुलेशन का बात हो रहा है, मतलब तीनों चीज में आपको पॉपुलेशन यहाँ पर कॉमन दिख रहा है। तो आपने क्या करा, एक आपने हेडिंग बना दिया और उस हेडिंग का नाम दे दिया पॉपुलेशन। हेडिंग का नाम आपने क्या दे दिया, पॉपुलेशन, आपने उस हेडिंग का नाम दे दिया, ठीक है। अब यहां से आपको तीन दो सब हेडिंग मिल रहा है, क्या क्या, एक मिल रहा है एक पॉइंट एक, आपको इंडिया का पॉपुलेशन मिल रहा है, दूसरा मिल रहा है आपको झारखंड का पॉपुलेशन, तीसरा मिल रहा है आपको रांची का पॉपुलेशन, रांची का पॉपुलेशन। तो ऐसे ही तो करना है भाई, आपको ऐसा चीज ढूंढना है, ऐसा चीज ढूंढना है दो ठो या फिर दो ठो से ज्यादा, जिसको हम लोग सब हेडिंग बोल रहे हैं, सब हेडिंग आप दो ठो देना या फिर दो ठो से ज्यादा देना। ऐसा चीज ढूंढना है जो कॉमन आए और जिससे हम लोग आसानी से हेडिंग बना ले। अभी क्वेश्चन में ये कंसेप्ट आपको और क्लियर हो जाएगा, आप टेंशन मत लो, बस खाली आप चीजों को देखो और समझो। इतना चीज हो गया। तो अभी तक हमने जाना कि आप टाइटल कैसे, कैसे लिखोगे, उसके बाद हमने जाना कि आप नोट्स कैसे लिखोगे। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं भाई कि समरी आप कैसे लिखोगे। समरी आखिर में होता क्या है, देखो समरी के बारे में बातचीत करते हैं। देखो समरी आखिर में होता क्या है, इस चीज को आप समझ लो अच्छे से पहले। समरी माने होता है आपका, और समरी को लिखोगे कैसे, दोनों चीज के ऊपर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। जैसे आप मान के चलो कि आप चले गए फिल्म देखने, आप फिल्म देखने चले गए, आप गए सिनेमाघर, आप फिल्म देख के आ गए।
करीबन आपने तीन घंटा का मूवी देख लिया, तीन घंटा का फ़िल्म आपने देख लिया, ठीक है। अब आप आते हैं घर, आपका दोस्त भेंटा जाता है और आपसे पूछता है कि बोलो तुम जो फ़िल्म देखे थे कैसा लगा, कैसा था उसका स्टोरी, कहानी कैसा था। तो आप क्या करते हो भाई, उसको पूरा कहानी बताना शुरू कर देते हो। यहाँ पर गुंडा आता है, यहाँ पर हीरोइन आता है, इधर से हीरो आता है, दोनों का प्यार होता है, फाइटिंग होता है, ये होता है, वो होता है। मतलब आप ये पूरा पूरा तीन घंटा का जो फ़िल्म तो है ना, आप करीबन पंद्रह से बीस मिनट में उसको बता दोगे, पंद्रह से बीस मिनट में आप बता दोगे। पूरा तीन घंटा का जो फ़िल्म है आप अपने दोस्त को पंद्रह से बीस मिनट में पूरा फ़िल्म सुना देते हो। इसी को बोलते हैं भाई समरी। समरी मतलब क्या हो गया कि जो पूरा बड़का सा जो आपको जो पैसेज दिया गया है, तीन घंटा वाला जो पैसेज दिया गया है, उसको आपको पंद्रह से बीस मिनट में आपको ऐसे एक्सप्रेस करना है, ऐसे आपको वहां पर लिखना है, ऐसे आपको लिखना है कि समझ में आए कि भाई उस पैसेज में क्या बोल रहा है। मतलब बात को समझो, जैसे आपने तीन घंटा का फ़िल्म देखा है, बस आपने उसको पंद्रह से बीस मिनट ही बताया, लेकिन उसको पूरा फ़िल्म पता चल गया कि हाँ भाई इस फ़िल्म में कुछ इस प्रकार का स्टोरी है। आप थोड़े नहीं ये बता दो भाई यहाँ पर कास्टिंग आया, यहाँ पर ये गाना आया, वहाँ पर ये गाना आया, जो जो काम का चीज़ आप उसको बताते हो उसको पूरा फ़िल्म जैसा फील आ जाता है। तो यहाँ पर भी आपको वही करना है, जितना बड़ा पैसेज आपको दिया जाए भाई आपको टेंशन नहीं लेना है। इस पैसेज में क्या करना है, आपको मेन मेन जो सेंटेंस है उसको उठाना है और चिपकाना है, उठाना है चिपकाना है, उठाना है चिपकाना है, बस। और विशेष करके और एक चीज के ऊपर आपको ध्यान रखना है कि आप अभी जो नोट्स लिखोगे उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर समरी लिखना। अभी मैं आपको समझाऊंगा, टेंशन मत लो। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं। अगर हम लोग फुल फॉर्मेट का बात करें, फुल फॉर्मेट, फुल फॉर्मेट अगर देखें हम लोग यहाँ पे कि किस प्रकार से हम लोग करेंगे समरी राइटिंग, Note Making के क्वेश्चंस को किस प्रकार से बनाएंगे, तो पहले हम लोग फुल फॉर्मेट इसका देख लेते हैं कि भाई इसका फुल फॉर्मेट क्या होगा, लिखने का क्या तरीका होगा। अभी आपको वीडियो पर बने रहना है, अभी वीडियो लंबा जाएगा, टेंशन मत लो आप। आगे देखो, अगर इसका फुल फॉर्मेट देखा जाए तो भाई इसका फॉर्मेट ये है और ऐसे ही आपको बनाने हैं। सबसे पहले आपको लिखने हैं टाइटल। टाइटल को आप लिखना बड़ा हाथ का एबीसीडी से, और इस प्रकार से आपको यहाँ पर अंडरलाइन कर देना है, मतलब एक लाइन खींच देना है। उसके बाद आपको लिखना है नोट्स। आप और एक बार समझ लो, सबसे पहले लिख देना टाइटल, इसको अंडरलाइन कर दो, एक लाइन आप छोड़ दो, एक लाइन छोड़ दो, एक लाइन आप इस प्रकार से छोड़ दो, फिर लिखो नोट्स, फिर एक लाइन छोड़ दो, फिर पहला हेडिंग देना, एक लाइन छोड़ देना। पहला हेडिंग से रिलेटेड आपको जितना भी सब हेडिंग देना है भाई आप दे दो, जितना भी सब हेडिंग देना है दे दो। और इस प्रकार से मैंने बोला है भाई करीबन आप क्या करना, तीन ठो या फिर तीन से अधिक हेडिंग देना। यहाँ पर तो मैंने एक ही लिखा है, लेकिन आप कोशिश करना कि तीन या फिर तीन से ज्यादा देना। ये तो फॉर्मेट में आपको बता रहा हूँ भाई, ट्रिक है, आगे तो क्वेश्चंस में जाएंगे तब ना आपको पता चलेगा। ये ट्रिक है, मतलब एक टाइटल एक लाइन छोड़ेंगे, नोट्स लिखेंगे एक लाइन छोड़ेंगे, हेडिंग लिखेंगे एक लाइन छोड़ेंगे। अब इससे रिलेटेड जितना भी तीन चार पाँच छः जितना भी सब हेडिंग मन करता है आप दे दो, ठीक है। उसके बाद फिर से एक लाइन छोड़ेंगे, फिर अगला हेडिंग, फिर उससे रिलेटेड सब हेडिंग इस प्रकार से कर लेंगे। और मैंने क्या बोला कि जो भी एब्रीविएशंस का, जो भी सिंबल्स का हमने यूज करा है उसको इस प्रकार से हम लोग टेबल में लिख देंगे, इस प्रकार से हम लोग टेबल में लिख देंगे। बस काम खत्म। जो टाइटल आपने ऊपर में लिखा है एक बार इसी टाइटल को यहाँ पर भी आप लोग इस प्रकार से लिख दें। एक बार टाइटल को दोबारा से लिख देना। टाइटल लिखने के बाद आप लिख देना भाई समरी, बस हो गया। यही तो करना है, यही तो करना है। मतलब क्या करना है बच्चा पार्टी, सबसे पहले लिखना है टाइटल, फिर लिखना है नोट्स, फिर लिखना है समरी, कहानी खत्म। पांच नंबर आठ नंबर जितना भी है एग्जाम में, जितना भी आपको फुल नंबर मिलेगा, टेंशन मत लो। बस ये स्टेप्स आप फॉलो करो और इस प्रकार से लिखो जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, आगे और क्लियर होगा, आगे देखो। आ जाता है भाई यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन, क्वेश्चन आ जाता है। पहले क्या करो, आप इस क्वेश्चन का एक स्क्रीनशॉट लेके रख लो, इसका एक स्क्रीनशॉट आप लोग लेके रख लो। देखो मैंने पहले ही बोला था कि देखो किस टाइप का दिया गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक है। आप पढ़ोगे ना तो आपका पहले तो माथा ही घूम जाएगा, पहले तो माथा ही घूमेगा कि सर क्या क्या सर यहाँ पर लिखा हुआ है, सर कुछ समझ में भी नहीं आ रहा सर, हमें तो सर इंग्लिश अच्छे से पढ़ना भी नहीं आता, समझना तो दूर की बात। मैंने शुरू में ही बोल दिया है कि अगर आपको इंग्लिश समझ में आता है तब भी अच्छी बात है, नहीं आता तो भाई और अच्छी बात है, टेंशन आप क्यों लेते हो, मैं हूँ ना, मैं बताऊंगा अभी आपको। और मैं और एक चीज़ मैंने आपको बोला कि आप जब इस प्रकार के पैसेज को देखोगे तो पूरा पूरी एकदम सटा सटा लिखा हुआ नहीं रहेगा, सटा सटा लिखा हुआ नहीं रहेगा। आपको यहाँ से आइडिया चल रहा है, आपको पता, आपको यहाँ से पता चल रहा है कि देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा एक पैराग्राफ हो गया, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा और एक पैराग्राफ हो गया, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा और एक पैराग्राफ हो गया, फिर यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा और एक पैराग्राफ। देखो चार पैराग्राफ में डिवाइडेड है, कोई जरूरी नहीं है, अगर पैराग्राफ में डिवाइडेड है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप खुद डिवाइड करो ना। आप एक बार में बोलोगे कि सर हम पूरा लिख के पढ़ लेंगे, सर पूरा लिख के लिख देंगे, सर नहीं कर पाओगे भाई, नहीं कर पाओगे, एक बार में कैसे होगा पूरा, नहीं कर पाओगे। इसलिए आप यहाँ पर बांट बांट के करो, बांट बांट के करो, मतलब डिवाइड कर करके करो आप कि कैसे क्या करना है। फाइनल आंसर अभी आपको बाद में पता चलेगा, पहले आप लिखने का तरीका, जो प्रोसेस है, जो ट्रिक है, इस चीज को सबसे पहले आप जानो, कुछ भी रटना नहीं है। तो भाई ये क्वेश्चन तो आपने देख लिया, ठीक है, मैंने तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेने आपको बोल दिया। अब हम लोग क्या करते हैं, चलो फर्स्ट पैराग्राफ को हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं और फर्स्ट पैराग्राफ से देखते हैं कि अगर हम लोग कोई हेडिंग बना पाते हैं, कोई सब हेडिंग बना पाते हैं तो अच्छी बात है। चलो देखते हैं, इस पैराग्राफ को हम लोग लेते हैं तो देख लो यहाँ पर हमने फर्स्ट वाला जो पैराग्राफ है हमारा, फर्स्ट पैराग्राफ को हमने यहाँ पर ले लिया है। आप इसको पढ़ लो आराम से। अगर आप इसको पढ़ोगे ना तो इसमें अगर आप पढ़ोगे देखो क्या क्या है, the Himalayas are a series of mountain ranges which curve in a great arc for 2500 kilometre from Pakistan in the west to Tibet in the east. अरे यार कुछ समझ में नहीं आ रहा, गोली मारो, गोली मारो, बंदूक नहीं है तो बंदूक खरीद लेना। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूं ताकि मजा लगेगा पढ़ने और पढ़ाने में। देख लो ये रहा हमारा फर्स्ट पैराग्राफ। हमको डालना है हेडिंग, हमको डालना है हेडिंग, और उस हेडिंग से बनाने हैं हमको सब हेडिंग। और जब मैंने बताया था कि जब भी आप लोग नोट्स लिखोगे तो नोट्स में कभी भी कंप्लीट सेंटेंस मत लिखना, नोट्स में कभी भी आप लोग हेल्पिंग वर्ब मत लिखना, नोट्स में हम लोग एब्रीविएशंस का यूज करेंगे, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये सब चीज़ का यूज करेंगे। तो पहला हेडिंग आप लोग कोशिश करना हमेशा पहला हेडिंग डालना आप इंट्रोडक्शन का। देखो हमने पहला हेडिंग डाल दिया है यहाँ पे इंट्रोडक्शन। पहला हेडिंग हमारा किसका है? इंट्रो का है, यानी इंट्रोडक्शन का है। देख लो पहला हेडिंग किसका है? इंट्रोडक्शन का है, इंट्रोडक्शन का है। और इस पैसेज को अगर आप पढ़ोगे तो इस पैसेज में पूरा पूरी हमारा हिमालय पर्वत के बारे में बातचीत हो रहा है, हिमालय पर्वत के बारे में बातचीत हो रहा है। ये पैसेज किसके बारे में है? हिमालय पर्वत के बारे में है। देखो यहां पर आप क्या करोगे, आप इसको अगर पढ़ोगे पढ़ सकते हो, नहीं पढ़ोगे तब भी दिक्कत नहीं है। यहां से आप क्या करो, मेन मेन जो पॉइंट्स हैं वो सब उठा लो। देखो मैंने क्या किया, the Himalayas are a series of mountain. ये क्या है भाई, ये क्या है, ये क्या है? देखो ये सीरीज ऑफ माउंटेन रेंज है। देखो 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 देखो, कोई जरूरी नहीं आपको जो इच्छा करे आप उठाओ ना, कोई दिक्कत नहीं है, बट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप उठा लो। तो हमने क्या करा, ये फर्स्ट पैराग्राफ में ही हम लोग इंट्रोडक्शन देख रहे हैं, क्योंकि पहला पैराग्राफ में हमेशा आपका इंट्रोडक्शन ही होगा। और आप पहला हेडिंग इंट्रोडक्शन का बनाना, और यहाँ से हमने सीरीज ऑफ माउंटेन रेंजेस जो है इसको हमने उठा लिया और पहला हमने सब हेडिंग बना दिया। देखो कुछ नहीं करना है, पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है, पूरा सेंटेंस यहां से लेकर देखो कहां तक है, तो यहां तक है, यहां तक है, यहां से लेकर यहां तक है। भाई पूरा सेंटेंस नहीं उठाना है, एक टुकड़ा हमने उठाया और यहां पर हमने चिपका। उसके बाद देखो, उसके बाद देखो ये क्या है, 2500 किलोमीटर है, 2500 किलोमीटर है। कहां से कहां तक? तो पाकिस्तान से लेकर तिब्बत तक, पाकिस्तान से लेकर तिब्बत तक। तो हमने दूसरा सब हेडिंग बना दिया, 2500 किलोमीटर है, कहां से कहां तक? तो पाकिस्तान से लेकर तिब्बत तक। देखो ये सब चीज हमने नहीं लिखा, देखो है ना, 2500 किलोमीटर फ्रॉम पाकिस्तान, ये सब हमने नहीं लिखा, ये सब हमने नहीं लिखा, खाली लिखा हमने 2500 kilometre from Pakistan to Tibet. बस। अगर आप ये सब पूरा लिखोगे तब भी गलत नहीं होगा, लेकिन मैं हमेशा बोल रहा हूं कि जितना कम से कम लिखो उतना अच्छा है। ये पूरब से, पश्चिम से, उत्तर से, दक्षिण से, ये सब मत लिखो ना, क्या जरूरी है ये सब लिखना। इतना तो हमें पता चल रहा है ना कि 2500 किलोमीटर है पाकिस्तान से लेकर तिब्बत तक। तो हमने 2500 किलोमीटर लिख दिया, कहां से कहां तक? तो पाकिस्तान से तिब्बत। देखो पाकिस्तान, पाकिस्तान हम लोग लिखते हैं पी ए के, देखो ठीक है, पाकिस्तान, ऐसे पाकिस्तान। और जब आप क्रिकेट का मैच उच देखते हो ना तो पाकिस्तान का लिखा हुआ रहता है पाक, पी ए के पाक। तो इसका शॉर्ट फॉर्म हमने यूज करा, पाकिस्तान का शॉर्ट फॉर्म हमने यूज कर दिया यहाँ पे पाक।
बात खोपड़ी में घुस रही है भाई, घुसाओ, नहीं घुस रहा तो घुसाओ, उसको घुसाना पड़ेगा। पहला मैंने क्या बोला, कुछ नहीं है, इस पैराग्राफ को आपको देखना है, जो मन में आ रहा है उठाओ, जो मेन मेन जो पॉइंट्स है, और विशेष करके जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू होगा, जो संख्यात्मक मान होगा, जैसे 2500 संख्यात्मक मान है, इससे पॉइंट जरूर बनाना। 7300 यहाँ पर देखो संख्या वाला मान है, इसको भी पक्का बनाओ। कुछ नहीं है, देखो क्या है, क्या है, 7300 मीटर एबव सी लेवल। देखो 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 देखो, कुछ नहीं, यहां से लेकर यहां तक हमने लिख दिया 7300 मीटर एबव सी लेवल। कुछ है, कुछ नहीं है। आगे देखो, ठीक है, आगे देखो, आगे देखो क्या है, there are many jagged snow capped peaks and large valley glaciers. हमने इसको एक पॉइंट बना दिया, इसको एक पॉइंट बना दिया, क्या है, लार्ज वैली ग्लेशियर्स। देखो इसको हमने बना दिया। आप बोलोगे कि सर अगर हम सर अगर इसको एक तो बना दे सर, अगर हम इसको अगर बना दे, इसको अगर बना दे सर, तो क्या होगा, होगा कि नहीं होगा सर? भाई बिल्कुल होगा, इसको भी बना दो। मतलब बात यहाँ पर ध्यान से सुनो, हमने यहाँ पर इंट्रोडक्शन डाल दिया। अब ये जो पूरा पूरा लिखा हुआ है, यहाँ से छोटा छोटा काटो चिपकाओ, छोटा छोटा काटो चिपकाओ, छोटा छोटा काटो चिपकाओ, बस ये काम आपको करना है। आप इसको बना सकते हो, आप इसको तो हमने बना ही दिया है, इस ये है, ये है, ठीक है। अब देखो जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू रहेगा उसको तो छोड़ना ही नहीं है। देखो 19 है, 19 तो 19 लार्ज रिवर्स, ठीक है, ट्रेन, देखो देखो देखो, जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू वाला रहेगा ये तो आपको पक्का लिखना है, तो हमने इसको पक्का लिखा। और देखो बहुत सारा कुछ है, यहां से आपको जो जो मन करता है ले लो चिपका दो, ले लो चिपका दो। यहां पर देखो कितना हो गया, एक तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया। आप अगर इसको लिखते तो ये पांचवा हो जाता, भाई पांच काफी है, ज्यादा लिखने मत जाना, ये नहीं कि मजा आ रहा है तो सर सब लिख दो, ऐसा नहीं। मैं आपको यही चीज यहाँ पे बोलूंगा, जैसे ये पहला पैराग्राफ था हमारा, पहला पैराग्राफ में जो हमने बनाया, फर्स्ट जो हेडिंग बनाया वो बनाया इंट्रोडक्शन का, तो हमने यहाँ पर इंट्रोडक्शन ले लिया और यहाँ से आपको थोड़ा थोड़ा कट करना है, यहाँ पे पेस्ट करना है, थोड़ा थोड़ा कट करना है, यहाँ पर आपको पेस्ट करना है, ठीक है। एक देखो कहाँ से हमने लिखा है फॉर्मिंग द रिच सोयल, देखो यहाँ पर है फॉर्मिंग द रिच सोयल। कुछ नहीं करो, आप लिखो ना जो मन आता है, छोटा छोटा यहाँ पर काट के चिपकाओ, छोटा छोटा काट के चिपकाओ, नहीं पढ़ना है नहीं रटना है, सब सही होता है यार, सब सही होता है। ये बेस्ट तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसा कोई नहीं बताएगा। तो पहला आप डालना ही, पहला आप यही डालना, पहला क्या डालना, पहला आप हेडिंग डाल देना इंट्रोडक्शन का, और छोटा छोटा जितना भी आप काट सकते हो फर्स्ट पैराग्राफ से आप काट काट के चिपका दो, काट काट के चिपका।
बात क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई दूसरा भी ले सकते हैं, आप कोई दूसरा भी ले सकते हैं, ठीक है। आगे देखो, फर्स्ट पैराग्राफ का काम हमने करा, अब हम लोग सेकंड पैराग्राफ को लेते हैं और सेकंड पैराग्राफ में देखते हैं कि क्या क्या हमें यहाँ पर मिल रहा है। देखो अब हमने ले लिया भाई सेकंड पैराग्राफ, आप देख सकते हो यहाँ पर हमने सेकंड पैराग्राफ ले लिया। अभी पूरा लिखने का जो तरीका होगा वो आपको बताया जाएगा, वीडियो को पूरा देखना, बीच में छोड़ के मत चल जाना। देखो दूसरा आप, आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या बोल रहा है पहले पढ़ो इसको। क्या है कि the Himalayas began to form about 38 million years ago. मतलब यहाँ पर हिमालय कब बना था, कैसे बना था, उसके फॉर्मेशन के बारे में बातचीत हो रहा है। पहला लाइन पढ़ रहे हैं तो हमको पता चल रहा है भाई इसके फॉर्मेशन के बारे में बातचीत हो रहा है। आगे देखो, ठीक है, और देखो यहाँ पर कौन कौन सा प्लेट से हुआ है, तो कौन कौन सा प्लेट से इसका हुआ है आप देख सकते हो। यहाँ पर हुआ है आपका बाय the plates, जो भी यहाँ पर किस कौन कौन सा प्लेट है, तो इंडिया का प्लेट है और यूरेशियन प्लेट है, माने इंडिया का प्लेट और यूरेशिया का प्लेट से इनका फॉर्मेशन हुआ है। इंडिया का प्लेट और यूरेशिया के प्लेट से इसका फॉर्मेशन हुआ है। और ये आज भाई एकदम सीना तान के खड़ा है, हिमालय पर्वत एकदम सीना तान के खड़ा है आज। तो यहाँ तक तो आपने देखा। उसके बाद अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पर अगर आगे अगर मैं पढ़ूं क्या है, the climate is very different on the north and the south sides of the mountain system. To the south India and Pakistan are protected from cold air from the north. They have a temp, क्या है, टेम्परेट क्लाइमेट। देखो मतलब भाई बार बार क्लाइमेट क्लाइमेट आ रहा है, देखो क्लाइमेट क्लाइमेट आपको मिल रहा है, बहुत सारी जगह पे आपको क्लाइमेट क्लाइमेट मिल रहा है। तो आप यहाँ से आपको हेडिंग भी मिल रहा है, सब हेडिंग भी मिल रहा है। ऊपर में जब हमने पढ़ा तो ऊपर में फॉर्मेशन के बारे में बातचीत हो रहा है, जब थोड़ा नीचे हमने हम लोग आ गए तो वहाँ पे क्लाइमेट के बारे में बातचीत हो रहा है। तो एक हेडिंग हम लोग यहाँ पर फॉर्मेशन का बना देंगे और दूसरा हेडिंग यहाँ पर हम लोग क्लाइमेट का बना देंगे। तो देखो हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने क्या करा है, देखो एक हेडिंग हमने बना दिया फॉर्मेशन का, F O R M, F O R M मतलब हो गया फॉर्मेशन, इसका मतलब क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। तो ये, ये कब, तो देखो यहाँ पर एक है 38 मिलियन ईयर्स एगो, तो 38 मिलियन ईयर्स एगो हमने एक बना दिया सब हेडिंग। आगे देखो क्या है, और ये कौन कौन प्लेट से बना है, तो इंडिया के प्लेट से और यूरेशियन प्लेट से। तो लिखा कि by the plates of Eurasia and India, I N D लिख दिया मतलब इंडिया हो गया। उसके बाद क्या है, ये आज क्या है, still rising today, still rising today, यहाँ पर हमारा एक सब हेडिंग हो गया। कितना आसान है भाई, कुछ नहीं करना है। आपको अगर लगता है नहीं सर हम तो नहीं कर पा रहे सर, हम तो मात्र दो ही कर पाए सर, हम तो तीन नहीं कर पा रहे, कोई दिक्कत नहीं, आप दो ही करो, कोई आपको रोका नहीं है, कोई आपको टोका नहीं है, बस जो आपको करना कर डालो। ये चीज हो गया। उसके बाद जैसे कि अभी मैंने आपको पढ़ाया भाई, यहाँ पर क्लाइमेट के बारे में भी बातचीत हो रहा है, यहाँ पर क्लाइमेट के बारे में भी बातचीत हो रहा है।
तो क्लाइमेट कैसा है यहाँ का? तो देखो डिफरेंट है, डिफरेंट डिफरेंट, तो डिफरेंट का शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा D I double F, different हो गया, ठीक है। क्लाइमेट कैसा है? डिफरेंट क्लाइमेट है। और बोल रहा है, और बोल रहा है इंडिया और पाकिस्तान का जो क्लाइमेट है वो कैसा है? टेम्परेट क्लाइमेट है। इंडिया और पाकिस्तान का क्लाइमेट कैसा है? टेम्परेट क्लाइमेट। तो हमने यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान का क्लाइमेट कैसे बना दिया? तो टेम्परेट क्लाइमेट बनाया। कैसे? टेम्परेट क्लाइमेट। तो हमने लिख दिया टेम्परेट क्लाइमेट। उसके बाद इसमें और बोल रहा है, देखो और इसमें क्या बोल रहा है, आ, देखो जो नॉर्थ है ना, ठीक है, इसके बाद आगे देखो आगे क्या है, इन नॉर्थ, नॉर्थ में क्या है, नॉर्थ में क्या है, ये वेरी ड्राई है, ये वेरी ड्राई। भाई पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है, मैं आपको शुरू में ही बोल रहा हूँ, पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है, तोड़ तोड़ के आपको लिखना है। तो ये सब हम लोग नहीं लिखेंगे, ये सब हम लोग नहीं लिखेंगे। क्या लिख दिया हमने कि इन नॉर्थ, नॉर्थ क्या है, वेरी ड्राई है। हमने लिखा, लिख दिया यहाँ पर कि in north very dry, in north very dry. बात क्लियर, पूरा सेंटेंस नहीं लिखना है, तोड़ के लिखना है। उसके बाद देखो इसको हमने पूरा सेंटेंस लिख दिया कि in Tibet desert conditions exist, मतलब तिब्बत डेजर्ट का भी कंडीशन एग्जिस्ट करता है। अब एक बात यहाँ पर और ध्यान से सुनो, देखो इसको भी हमने पूरा पूरी चिपका दिया इस जगह पे, इस जगह पे चिपका दिया। और यहाँ पर देखो हमारा D E S E R T desert है, इसका हमने शॉर्ट फॉर्म बनाया। कैसे शॉर्ट फॉर्म बनाना है मैंने आपको बता दिया है तरीका। आप वोवेल खत्म कर दो, ये खत्म, ये खत्म, बच गया डी एस आर टी, तो ये हो गया डेजर्ट। तो ये जो सेकंड पैराग्राफ था इससे हमने दो बना लिया, दो हेडिंग हमने यहाँ पे बना लिया। कोई जरूरी नहीं भाई आप एक पैराग्राफ से आपको जितना मन तितना हेडिंग बना सकते हो, आप जितना बना सकते हो हेडिंग सब हेडिंग बना लो, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तो हो गया। इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, थर्ड पैराग्राफ को लेते हैं। थर्ड पैराग्राफ को आप देखो यहाँ पे, थर्ड पैराग्राफ को आप यहाँ पे थोड़ा अच्छे से देख लो, ठीक है। थर्ड पैराग्राफ को आप देखो, गौर करो यहाँ पे, समझो अच्छे से। थर्ड पैराग्राफ में देखो यहाँ पर बहुत सारे फसल का नाम है, जैसे राइस है, ठीक है, क्या है, सीरियल्स है, फिर शुगर कैन है, ये सब क्या है हमारे क्रॉप्स है, ये सब क्या है, क्रॉप्स है, माने ये सब फसल है। उसके बाद देखो यहाँ पर बहुत सारे जानवर है, जानवर देखो सीप, गॉट्स, याक्स, देखो है ना, ये सब हमारे अनाज हो गए, फसल हो गए, क्रॉप्स हो गए, और ये सब जानवर, जानवर है, जानवर नहीं, जानवर माने एनिमल्स, ठीक है। तो हमने एक हेडिंग बना दिया क्रॉप्स एंड एनिमल्स। तो क्रॉप्स में हो गया हमारा राइस, ठीक है, सीरियल्स, शुगर कैन हमने लिख दिया, और इधर हो गया sheep, goats, yaks, sheep, goats, yaks, ठीक है। और एंड आप लोग पूरा मत लिखना, एंड पूरा मत लिखना, एंड लिख देना ऐसे, सिंबल लिखना खाली। देखो हमने इसका खाली सिंबल लिखा है। तो देखो हेडिंग सब हेडिंग कैसे बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, आराम से बना लो। पता चल रहा है ना कि ये सब चीज़ के बारे में बात, इसे तो यहाँ पर और चीज़ है, और चीज़ है, बट कोई नहीं, जो आपको लिखना है, दो हमने सब हेडिंग बना दिया, काफ़ी है। सब हेडिंग दो या फिर दो से ज़्यादा बनाना, हेडिंग आप तीन या फिर तीन से ज़्यादा बनाना। तो अभी तक तो हमने चार बना दिया है। आगे चलो अगला पैराग्राफ ले लेते हैं। अगला पैराग्राफ है हमारा फोर्थ पैराग्राफ।
फोर्थ पैराग्राफ देखो, फोर्थ पैराग्राफ में हमने यहाँ पर एक हेडिंग खुद से बना दिया है, मैंने आपको बोला भी कि अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स, और जो भी अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स है मतलब और हिमालय से क्या क्या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें प्राप्त होती है देख लो। तो यहाँ से मिलता है हमें valuable minerals and gem stones, देखो ये हमने एक लिख दिया। दूसरा हमें मिलता है आयरन और, और कोल मिलता है, ये हमने दूसरा सब हेडिंग बना दिया। तीसरा हमने यहाँ पर बना दिया, तीसरा हमने यहाँ पर क्या बना दिया देख लो, यहाँ पर क्या है, hydro electric power, hydro electric power, तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का हमने बना दिया। देखो एक हमने यहाँ पर हेडिंग बनाया अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स, यहाँ से हमने छांट छांट के छांट छांट के क्या क्या हमने देखो, एक हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक उठा लिया, एक हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक उठा लिया, एक हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एक उठा लिया, बस तीन उठाया, तीनों को चिपका दिया। यही करना है, हेडिंग डाल दो और पैराग्राफ से टुकड़ा टुकड़ा आप उठा लो, बस यही करना है काम आपको। तो ये आपका काम तमाम, आपका काम तमाम नहीं, एक्चुअल में Note Making का काम तमाम। तो अभी तक हमने पांच हेडिंग डाल दिया। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे भाई, जो भी एब्रीविएशंस का जो भी हमने यूज करा है, जो भी सिंबल्स का यूज करा है, उसको हम लोग वर्ड में नाम लिख देंगे इस प्रकार का टेबल बना के। इंट्रो से हो गया इंट्रोडक्शन, पाक से हो गया पाकिस्तान, इंड से हो गया इंडिया, फॉर्म से हो गया फॉर्मेशन, ये सिंबल एंड का है, डी आई एफ एफ से हो गया different, D S R T से हो गया डेजर्ट, I am P से हो गया इंपॉर्टेंट। क्या हो गया? इतना बात क्लियर, खोपड़ी में घुस गया। अब आगे चलो, आगे आता है कि फुल आंसर कैसे लिखें। अभी तो मैं आपको समझा रहा था कि क्या करना है क्या नहीं करना, लेकिन फुल आंसर जो लिखना है आपको ऐसे नहीं लिखना है जैसे मैं अभी कर रहा था। फुल आंसर क्या लिखोगे, कैसे लिखोगे, ये वेरी इंपॉर्टेंट है और इसको आपको अच्छे से समझना है। इसको आपको अच्छे से समझना है, देखो कैसे क्या करना है क्या नहीं। अगर मैं आपको ले चलूं जो हमारा पैराग्राफ था, ये देखो, ये जो हमारा पैसेज था, देखो ये पैसेज है, इस पैसेज में देखो अगर विशेष करके देखा जाए तो हिमालय पर्वत के बारे में बातचीत हो रही है। इसके बारे में बातचीत हो रहा है हिमालय के बारे में, और ये first paragraph, second paragraph, third paragraph, fourth paragraph. Answer कैसे लिखोगे इस चीज को देखो आप यहाँ से, आंसर कैसे लिखोगे इस चीज को आप देखो ध्यान से। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको फुल आंसर कैसे लिखना है। देखो सबसे पहले आपको डाल देना है टाइटल। तो इस पैसेज में इसके बारे में बातचीत हो रहा है, वो कौन सा वर्ड है जो बार बार आ रहा है, तो हिमालय वर्ड, और यहाँ पर हिमालय पर्वत के बारे में बातचीत हो रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर टाइटल दे दिया द हिमालया माउंटेन। टाइटल क्या दे दिया, द हिमालया माउंटेन। देखो द हिमालया माउंटेन इसका टाइटल हो गया। फिर देखो जो हमने फर्स्ट जो बनाया था ना, जो फर्स्ट हमने बनाया था हेडिंग इंट्रोडक्शन वाला, अब आप अगर देखना चाहोगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देख लो ये जो हमने बनाया था, ये वाला जो हमने बनाया था, कहाँ से लिया था आपको पता चल रहा है। फर्स्ट पैराग्राफ से जो हमने ये वाला बनाया था, अब उसको हम लोग चिपकाएंगे वहाँ पे। फिर ये जो हमने बनाया है इसको भी हम लोग जाके वहाँ पे चिपकाएंगे। फिर ये वाला जो हमने बनाया है इसको भी जाके वहाँ पे चिपकाएंगे। ये वाला जो हमारा आया है इसको भी जाके वहाँ पे चिपका देंगे। ये जो टेबल है इसको भी हम लोग जाके वहाँ पे चिपकाएंगे और कुछ फाइनली इस प्रकार से बनेगा। पहला वाला हेडिंग, दूसरा वाला हेडिंग, ऐसे ही सीरियल बाय सीरियल आपको लिखना है। तीसरा वाला हेडिंग, चौथा वाला हेडिंग, पांचवा वाला हेडिंग, ठीक है। उसके बाद ये आपको लिखना है टेबल। उसके बाद आपको लिख देना है टाइटल को दोबारा से, टाइटल को आप दोबारा से लिख दो, Note Making. अब आएंगे समरी राइटिंग में, अब आएंगे समरी राइटिंग में। तो फुल आंसर आपको ऐसे लिखना है, फुल आंसर ऐसे लिखोगे एक भी नंबर नहीं कटेगा। पहले टाइटल लिखो, एक लाइन छोड़ दो और टाइटल को बड़ा हाथ का विषय में लिख के अंडरलाइन कर देना। एक लाइन छोड़ो, पहला हेडिंग दो, एक लाइन छोड़ो, जितना मन चाहे सब हेडिंग दे दो। फिर एक लाइन छोड़ो, दूसरा हेडिंग डालो, फिर एक लाइन छोड़ो, जितना सब हेडिंग लिखना है लिख दो, सब हेडिंग में लाइन नहीं छोड़ना। फिर एक लाइन छोड़ दो, एक लाइन छोड़ने के बाद आप क्या करो, अगला वाला, ठीक है, अगला वाला आप हेडिंग दो, उसके बाद एक लाइन छोड़ दो, फिर सब हेडिंग लिखो, फिर एक लाइन छोड़ो, हेडिंग लिखो, फिर एक लाइन छोड़ो, सब हेडिंग लिखो, फिर एक लाइन छोड़ो, हेडिंग लिखो, फिर एक लाइन छोड़ो, सब हेडिंग लिखो, फिर एक लाइन छोड़ दो और जो बॉक्स है उस बॉक्स को बनाओ, ठीक है। फिर एक लाइन छोड़ दो, फिर आप लिखो टाइटल। यहाँ तक काम हमने कर दिया, यहाँ तक काम हमने कर दिया। अब देखो समरी में क्या करेंगे, तो समरी लिखने का यहाँ पर मैं आपको दो तरीका बता रहा हूँ। समरी अगर आप लिखोगे ना तो समरी लिखने का दो तरीका है। पहला तरीका क्या है, पहला तरीका पे आप पहले आओ, पहला तरीका पे पहले आओ। देखो ये जो आप देख पा रहे हो, ये जो आपका पूरा पूरी पैसेज है, यहाँ से आप क्या करो, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो जो लाइन आपको लिखने का मन है आप लिखो, बाद बाकी छोड़ दो। मतलब कम से कम लिखो, जैसे यहाँ पे कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, उन्नीस करीबन उन्नीस बीस लाइन के आसपास है हमारा। तो इसको आप इतना कम से कम लिखो, करीबन मतलब समझो कि छः सात लाइन में ही आपका पूरा आ जाए। <laughs> आपको छोटा छोटा नहीं लिखना है, बल्कि काट काट के लिखना है। जैसे मैंने आपको बताया ना फिल्म वाला, तीन घंटा का जो फिल्म है आपको पंद्रह से बीस मिनट में बताना है। और समरी लिखने का तो आपको एक ये तरीका आप जान लो कि आपको कैसे क्या करना है। आपको करना है यहाँ पर ऐसे है, आपको यहाँ पर ऐसे करना है कि आप काट काट के जो लाइन आपको इच्छा है आप लिखो, जो लाइन आपको इच्छा नहीं है आप उसको मत लिखो। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका यहाँ पे क्या होगा, देखो अभी आपने जो नोट बनाया, अभी जो आपने नोट बनाया, देखो ये यूज करा, ये यूज करा, ये यूज किया आपने, ये यूज किया और ये यूज किया। इससे रिलेटेड मतलब ये सब जो, ये सब जहां जहां से आपने उठाया है, जैसे ये जो क्या सीरीज ऑफ माउंटेन रेंज है ना, ये जैसे कि ये वाला आपने कहाँ से उठाया है, तो ये आपने उठाया है, देखो कहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला आपने उठाया है यहाँ से, ये वाला उठाया है आपने यहाँ से, यहाँ से।
तो ये लाइन आप पूरा लिख दो, ये लाइन आप पूरा लिख दो। ऐसे करना है आपको, ऐसे करना है। मतलब Note Making में आपने जो हेडिंग सब हेडिंग के लिए जो छोटा छोटा जो जहां जहां से उठाया था ना, जहां जहां से उठाया था, जैसे एक लाइन हमने ये वाला उठाया था, यहाँ से लेकर हमने ये लिखा था, ये लिखा था, ये लिखा था, तो आप चाहो तो इसको जहां तक लिखना है आप इस स्टॉप तक इसको लिख डालो। फिर आपने क्या किया था, यहाँ पर जो वैल्यूबल वाला जो चीज़ है, जैसे ये वाला यहाँ से लेकर आपने इसको पूरा उठाया था, यहाँ तक उठाया था, तो आप लिख डालो, ठीक है। ऐसे करना है आपको। देखो मैं आपको समरी राइटिंग बता देता हूँ, यहाँ पर एक्चुअल में दिखा देता हूँ कि इसका समरी राइटिंग मैंने किस प्रकार से लिखा है। ये हो गया इसका समरी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मतलब आठ लाइन में हमने बीस लाइन वाला जो था या उन्नीस लाइन वाला जो था उसको हमने यहाँ पर कवर कर दिया। क्या क्या है देखो, कुछ नहीं, क्या है कि the Himalayas are a series of mountain range, ठीक है। The length of Pakistan to Tibet is पच्चीस सौ kilometre, thirty mountains reach heights of over क्या है तिहत्तर सौ मीटर एबव सी लेवल। तो इस चीज को देखो हमने कुछ इस फॉर्मेट में लिख दिया है, इस फॉर्मेट में लिख दिया है, मतलब बहुत ही कम कम आपको लिखना है, जो लाइन मन है लिखो, जो लाइन मन नहीं है आप मत लिखो। तो इस प्रकार से आप समरी लिखोगे। बात समझ में आ रहा है। फिर आगे देखो आप क्या है, nineteen large river drain the Himalayas, it forming rich soil for crops, इसमें लिखा हुआ है। तो जो जो लिखा हुआ है भाई वही सब चीज यहाँ पर मैंने लिख दिया है। मतलब यहाँ पर देखो ये सब जो जो चीज है, ये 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 सब ये सब ये सब ये सब ये सब, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर समरी को सजा के लिख दिया है। तो आपको भी ऐसा ही करना है। और आप इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर जो लिखोगे यहाँ से हो जाएगा आपका फाइनल आंसर। इसलिए आपको फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेना शुरू करो। एक स्क्रीनशॉट आप ये ले लो, साथ में मेरा भी ले लेना, ठीक है। एक स्क्रीनशॉट ये हो गया आपका। दूसरा आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तीसरा आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चौथा आप ये जो समरी है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। और इस वीडियो को एक बार नहीं दस बार देखो, कहीं पर भी कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझे बोलना। और एक तो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, अगर आपको लगता है कि नहीं सर और क्वेश्चन बताइए तो मैं आपको और भी क्वेश्चन बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए ये रहा हमारा आज का वीडियो, तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।